नमस्कार, रुपांडशी उस किचन में आपका सौगयत है, आज हम बहुत ही फेमल जोदपुरी मावा कचोरी बनाएंगे, तो चलिए हम देखते हैं कि मावा कचोरी बनाने के लिए किनकी सामगरी की जरुत है, इसके लिए मैंने 500 ग्राम मैदा लिया है, 250 ग्राम मावा है और इसके लिए 500 ग्राम ही शकर लिए यह बदाम का पाउडर है, इसको हमने बदाम को लेकर उबाल कर छिल लिया, थोड़ा सुखा लिया और उसके बाद उसको करश्ट करके इसका बारी थोड़ा पाउडर सा दरदरा पाउडर बनाना है, यह केशर है जिसको हम गानिशिं के ल इसमें से हम तीन टेवल इस्पून गी मुयन में डालेंगे, हम देख लेंगे कम जादा मुट्री का मौन हमको चाहिए, यह 50 करम मैंने पिष्टा लिया है, पिष्टा लेकर बॉयल किया है, बॉयल करके सुखा के और उसको कर लिया है, यह अखरोड पाउडर है, और यह पि उसके लिए हम चुटकी भर बैकिंग पाउडर डालेंगे मैदे में, और घी डालेंगे मौयन वाला, घी हम देख लेंगे, अगर हमको ज़रत लेगी, तो और ले लेंगे, पहले हम उसको मिला कर देखेंगे, अब हमने गी को मैदे में अच्छी तरह सी मिला लिया है, तो यह मुठी बनने लग गई है, तो अब हम इसको उसल लेंगे, हमको इसको नॉर्मल पानी से उसलना है, ना पानी ठंदा है, ज्यादा और ना गरम, यह हमारा डो बन गया है, अब हम इसको हम पंदराने अब एक पेन में मावा सेक लेंगे, मावा थोड़ा अच्छा सेक ना है, ताकि आराम से कचोरी ज्यादा दिन तक टिक जाए, शुरू में हमने पेन गरम हो तब तक हाई फ्लेम रखे है, फिर हम इसको स्लो कर देंगे, हमारे मावे ने घी छोड़ दिया है, इसका मतलब हम इसको थोड़ा और सेकेंगे, शेकते हुए मुझे पांच मिट हो गया है, और पांच मिटी और सेकना है उसको, यह मावा शेकने के बाद अब लाइट ब्राउन कलर का हो गया है, अब हम इसको नीचे उतार लेंगे, इस तक हम हमारे ड्राइफ्रूट रोस्ट कर लेंगे, गी डालेंगे, एक पेड में जरा सा घी डालेंगे, और जो हमाने ड्राइफ्रूट से उनको रोस्ट करेंगे, ताकि उसमें अच्छी सी खुश्बो आ जाए, सबसे पहले बदाम का चूरो हम डालेंगे, बहुत ज्याद तोड़ा सब अदम कशुर भूना जाएगा उसके बाद में हम इसमें डालेंगे पिष्टा और अखरोड इस मसाले में सब बहुत अच्छी खुश्वों आने लगए है तो अब हम इसको नीचे उतार लेंगे नीचे उतार कर जो हमारा शिकाव हम आवा है उसमें मिला देंगे एक पैन में हम शकर डालेंगे और पानी डालकर उसके चाशनी बनाएंगे शकर से आधा पानी डालना है हमको पर शकर डूप जाए इतना पानी डालना है इसको हिला देंगे शकर साफ है इसको दुट से साफ करने की जरूत नहीं पड़ेगी अगर आपकी शकर गंदी आजाए कभी तो उसको दुट डालकर साफ कर सकता है यह हमारी चाशनी बन रही है हम इसको एक तर के चाशनी तक पकाएंगे और फिर इसमें थोड़ा सा केशर डाल देंगे अब हम इसको एक साइट कर देंगे अब एक पेन में हमने घी गरम करने के लिए रखा है अब हम कचोरी घड़ेंगे यह मैंने मसाले के छोटे छोटे बॉल्स बना लिया है इसमें हमने शकर बिल्कुल भी नहीं डाली है क्योंकि हम शकर उपर से चाशनी एक अचोरी पर डालेंगे तो बहुत मीठी हो जाएगे ओ यह मैदा में एक जैसा कर रहे हूं उसके बाद इसके बॉल्स बनाएंगे हम एक मैदे की बॉल लेकर उसको फ्लैट करेंगे बीच में थोड़ा सा गड़ा जैसा बनाएंगे अब इसमें एक लड़ू मसाले का भरके और इसको चारों तरफ से बंद कर देंगे बंद हमें अच्छे तरीके से करना है नहीं तो कचोरी गी में जाके खुल जाएगी इसका एक्स्ट्रा जो मैदा है उसको हम निकाल देंगे और फिर इसको सीधा करके इसको हतेली की सहता से फ्लेट कर लेंगे हम बहुत ज़्यादा बड़ी कचोरियां नहीं बनाएंगे यह कचोरियां हमने घर ली है अब इनको हम घी में छोड़ेंगे घी इसके लिए बहुत गरम नहीं चाहिए मीडियम घी चाहिए अगर आपके पास बरतन छोटा आप लें तो इतनी एक साथ नहीं डालें अब यह आराम से दिरे दिरे तलाएगी और घी में उपर आ जाएगी कचोरियां उपर आने लगी है फूल रहे हैं थोड़ी देर में इनको पलटेंगे अब हमने इनको पलट दिया है और इनको गोल्डन होने तक तलेंगे गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तब ही निकालेंगे तो हमारी कचोरि तला गई है अब हम इसको निकाल रहे हैं फिर चाशनी में डालेंगे केशा डालेंगे केशा डालके हिला देंगे अब हम एक कचोरी लेंगे उसमें बीच में छोटा सा छेत करेंगे और उसको जारी पर रखेंगे और इस तरह से चाशनी पिलाएंगे कि उसके उपर बें चली जाए और थोड़ी चाशनी अंदर चली जाए तो यह रस्मरी कचोरी हो जाएगे थोड़ा सा रज त्यालेंगे ज्यादा नहीं सभी कचोरियां इस तरह से कर लेंगे यह कचोरी तयार है अब हम इसमें बरक लगाएंगे उसको रुई से दवा देंगे ताकि सारी कचोरियां सेपरेट हो जाएगे अब ही बरक के उपर हम केशर के चीटे देंगे इससे कचोरी बहुत ही सुन्दर लगती है और टेस्ट भी और बढ़ जाता है और उसकी बाद पिश्टा डालेंगे उपर से यह हमारी कचोरियां त्यार हो गई है अब आप इनको टेस्ट करिए और रेसिपी बनाईए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए धन्यवाद यह हमारी कर दो पिए प्रेंड्स करिए जादे जाता है